हेलो एवरीवन, आज हम बनाने जा रहे हैं masala namak, जो हमारे खाने के स्वाद को तो बढ़ाता ही है, साथ में ये हमारी हेल्थ के लिए भी बहुत अच्छा है, हमारे पाचन के लिए बहुत अच्छा है। इसके लिए मैंने लिए हैं दो बड़े चम्मच जीरा, दो चम्मच धनिया, दो चम्मच मीठी सौंफ, डेढ़ चम्मच के लगभग यहाँ पे काली मिर्च ली है और दो चम्मच अजवाइन ली है। इन सब चीज़ों को हम एक पैन को गर्म करके उस पर मीडियम फ्लेम पे भूनेंगे। इन मसालों को हमने ब्राउन नहीं करना है। लो फ्लेम पे भूनते हुए जब इनसे हल्की हल्की खुशबू आना शुरू हो जाए या जीरा तड़कना शुरू हो जाए तो हम फ्लेम को बंद कर लेंगे और इस सारे मिक्सचर को ठंडा होने के लिए रख देंगे। फ्रेंड्स, ये मेन मसाले हैं जो इसमें डाले हैं, कुछ चीज़ें अभी हम बाद में ऐड करेंगे। तो ये मसाले भून गए हैं, इन्हें मैंने एक प्लेट में निकाल दिया है ठंडा होने के लिए। इस masala namak को आप अपने सैंडविचेस, चाट, रायता या कोई और भी नमकीन रेसिपी, स्नैक्स आप बनाते हैं, पकौड़े बनाते हैं, उसके ऊपर अगर आप इसे डालेंगे तो वो टेस्ट जो है उन चीज़ों का आपका डबल हो जाएगा। तो ये मसाले हमारे ठंडे हो गए हैं, तो इन्हें हम अब एक मिक्सर के जार में डाल के पीस लेंगे। यहाँ पे हमने जो भी चीज़ें इस्तेमाल की हैं ये हमारे पाचन के लिए बहुत ही अच्छी हैं। मसालों को पीसने के बाद इसमें ये सूखे हुए पुदीने के पत्ते ऐड किए हैं। अगर सूखा हुआ पुदीना आपके पास नहीं है तो आप फ्रेश पत्ते भी ऐड कर सकते हैं। इसके साथ ही यहाँ पे एक चम्मच मैंने काला नमक ऐड किया है और ये हींग वन फोर्थ चम्मच ऐड किया है। इसके साथ ही इसमें हम डालेंगे अमचूर पाउडर दो चम्मच और इन सब चीज़ों को भी हम एक बार मिक्सी में पीस लेंगे। अब इसमें हम दो या तीन चम्मच नमक के ऐड करेंगे। गर्मियों का मौसम शुरू हो गया, आप नींबू पानी बनाते हैं या शिकंजवी बनाते हैं तो उसमें आप ये masala namak ऐड करिए, टेस्ट जो है बहुत ही अच्छा आएगा। यहाँ पे मसालों की जो मात्रा है, क्वांटिटी है, उसको आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंगली भी एडजस्ट कर सकते हैं। अगर हींग का फ्लेवर आपको ज़्यादा पसंद है तो हींग आप बढ़ा सकते हैं। ये नमक डालने के बाद एक बार फिर से हम इसे पीसेंगे। अब यहाँ पे आप टेस्ट करके देख लीजिए, अगर आपको किसी चीज़ का क्वांटिटी बढ़ाना है, जैसे मैंने यहाँ पे पुदीना और ऐड किया है, मुझे पुदीने का फ्लेवर पसंद है तो मैंने पुदीने की पत्तियाँ और ऐड की है और इसे पीस लिया है। तो आप हींग, अजवाइन या कोई और चीज़ इसमें डालना चाहते हैं तो वो डाल के इसे जो फ्लेवर है इसका वो एडजस्ट कर सकते हैं। तो लीजिए फ्रेंड्स, ये हमारा masala namak तैयार है। इसे अब आप एक एयर टाइट कंटेनर में डाल के रख दीजिए और इसे आप महीनों तक इस्तेमाल कर सकते हैं। Thanks for watching the video.